Hello good morning students. आज अपना ऑप्टिक्स के अंदर नेक्स्ट लेक्चर है अपना पतली फिल्मों में व्यतिकरण, interference in thin films. इससे पहले लेक्चर में अपने फ्रिंज चौड़ाई का सूत्र है वो पढ़ा था, beta equals to lambda capital D upon small D. व्यतिकरण को थोड़ा सा अपन आगे बढ़ाते हैं। व्यतिकरण का बेसिक जो है वो छोटी क्लासेज में पीछे अपन ने पढ़ा है। यहां पर अपन व्यतिकरण की जितनी भी घटनाएं एडवांस में हैं अपने पास वो अपन पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बात आती है कि व्हाट इज थिन फिल्म, पतली फिल्म क्या है। पतली फिल्म का मतलब है कि कोई पारदर्शी माध्यम की पतली जो परत है उसे अपन बोलते हैं पतली फिल्म। जैसे कोई अपने पॉलीथीन कोई कागज है उसको पतली फिल्म बोल सकते हैं अपन। और जनरली अपन देखें तो पतली फिल्मों का यूज किया जाता है, जैसे वाहन जो होते हैं उनके साइड में जो काले पर्दे लगे रहते हैं, काली जो फिल्में लगी रहती हैं, उनको अपन बोलते हैं पतली फिल्म। तो पतली फिल्म के डेफिनेशन में क्या लिखना है, किसी पारदर्शी, पारदर्शी का मतलब ट्रांसपेरेंट, जिसके बीचों बीच दिखता है, किसी पारदर्शी माध्यम की पतली परत फिल्म कहलाती है। कोई भी पारदर्शी माध्यम है उसकी पतली परत है वो फिल्म कहलाती है। बिल्कुल कोई पतली से आपको लेयर लेनी है। इसका कोई एग्जाम्पल लें तो पतली फिल्म अपन कहां बना सकते हैं, जैसे पानी की सतह के ऊपर अपन तेल डाल दें तो अपने को पता है कि जो तेल है, ऑयल जो है उसकी सरफेस के ऊपर रहेगा, पानी के अंदर नहीं जाएगा। तो अपन इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे पानी की सतह पर ऑयल की जो परत है, तेल की परत है, तो वहां भी पतली फिल्म बन सकती है। जनरली देखो अपन बेसिक जो इसका है उसी को यूज में ले रहे हैं। पानी की सतह के ऊपर तेल की परत जो बनती है उसको अपन पतली फिल्म बोल सकते हैं। एक अपन क्या है कि साबुन का जो घोल है और उसमें जो बुलबुला है वो भी पतली फिल्म है, बिल्कुल पतली सी लेयर बनती है उसकी। और एक एग्जांपल ले सकते हैं इसके, साबुन के घोल का बुलबुला। तो कोई भी पारदर्शी माध्यम की जो पतली परत है उसको फिल्म कहते हैं। फिल्म का एग्जाम्पल आपसे पूछे तो पानी की सतह पर तेल की परत या साबुन के घोल के घोल का जो बुलबुला है वो सारे के सारे क्या हैं, पतली फिल्में हैं। और भी कई एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे अब्रक की कोई पतली पन्नी ले ली, सोने की कोई पतली पन्नी ले ली अपन ने, तो उसको अपन बोल सकते हैं पतली फिल्म। तो पतली फिल्म से व्यतिकरण किस प्रकार से होता है, देखो जब भी कोई प्रकाश किरण किसी पतली फिल्म के ऊपर गिरती है तो डियर स्टूडेंट दो प्रकार की तरंग तरंगों में डिवाइड हो जाती है वो। एक तो ध्यान रखना, जैसे पतली परत की अपन बात करें कोई भी, जैसे ये पतली परत है अपने पास, तो ये अपने पास कोई पतली परत है, इसके ऊपर जैसे ही कोई प्रकाश किरण आएगी तो प्रकाश किरण इस पतली परत जो है, फिल्म जो है, इस फिल्म के दो सतह होते हैं, एक तो ऊपरी सतह ये वाली ऊपर वाली, एक हो गई नीचे वाली सतह, कुछ इसकी मोटाई होती है फिल्म की। तो यहां पर होता क्या है कि जैसे ही कोई प्रकाश की किरण आएगी तो ऊपरी सतह से परावर्तित होगी प्रकाश किरण, यानी प्रकाश किरण जैसे इसके ऊपर गिरेगी तो पतली परत जो है इसमें प्रकाश किरण का कुछ भाग है वो तो परावर्तित हो गया, यानी सरफेस से टकरा के वापिस चला जाएगा, और कुछ प्रकाश का जो भाग है वो नीचे वाली परत से पारगमित, यानी पतली परत है, जैसे पानी के ऊपर तेल की जो सरफेस लगा रखी है तो तेल के ऊपर कोई प्रकाश किरण गिरेगी तो उसका कुछ भाग तो होगा परावर्तित, यानी रिफ्लेक्ट हो जाएगा उससे टकरा के, लेकिन कुछ पार्ट है वो पानी के बीचों बीच भी निकल सकता है। अपन पढ़ते हैं पानी के अंदर प्रकाश का अपवर्तन होता है, तो जो प्रकाश परावर्तित होता है उसको बोलते हैं परावर्तित किरण, जो बीचों बीच निकल गया उसको बोलते हैं पारगमित, उसको अपवर्तन नहीं बोलना है, पारगमित, ट्रांसमिटेड, पार कर गई उसको। तो ध्यान रखना है पतली फिल्म के ऊपर जब भी कोई प्रकाश किरण गिरती है तो उस प्रकाश किरण का कुछ भाग परावर्तित हो जाता है, परावर्तित हमेशा होता है ऊपरी पृष्ठ से, और निचले पृष्ठ से हमेशा क्या होता है, पारगमन होता है। एक हो जाएगी रिफ्लेक्ट, दूसरी हो जाएगी ट्रांसमिट। तो आपको ध्यान रखना है, ये आपको बताना है यहां कि जब प्रकाश किरण, जब कोई प्रकाश किरण किसी पतली फिल्म पर, पतली फिल्म जान गए कोई पतला सा अपने पास कोई कागज वगैरह है, पतली फिल्म पर आपतित होती है, जब कोई प्रकाश किरण किसी पतली फिल्म पर आपतित होती है तो इस फिल्म की ऊपरी तथा निचले पृष्ठ से प्रकाश क्या होता है, ऊपरी पृष्ठ से तो क्या होगा, ऊपर वाली सतह के ऊपर टकरा के वापस चला जाएगा, यानी परावर्तन होगा। ऊपरी पृष्ठ से, ऊपरी तथा निचले पृष्ठ से क्रम से, पहले ऊपरी लिखा है तो क्रम से परावर्तित तथा निचले पृष्ठ से क्या होगा, पार कर जाएगा तो उसको बोलेंगे पारगमित। प्रकाश क्रम से परावर्तित तथा पारगमित होता है। ध्यान रखना पतली फिल्म की डेफिनेशन और एक ये पतली फिल्म की इंसिडेंट जो है, यानी व्हेन ए लाइट वेव या light ray incident on a thin film, then this light ray divided in two parts, one of the reflected ray and another transmitted ray. जब भी कोई प्रकाश किरण किसी पतली फिल्म के ऊपर गिरेगी तो ऊपर वाला जो पृष्ठ होगा उससे तो परावर्तित होगी, नीचे वाला जो पृष्ठ होगी उससे ट्रांसमिट यानी पार कर जाएगी। तो सबसे पहले अपन इसकी मैथमेटिकल कैलकुलेशन करेंगे। तो सबसे पहले एक पतली फिल्म लेते हैं, उस पतली फिल्म की कुछ मोटाई लेते हैं, उस पतली फिल्म का अपवर्तांक अपन मान लेंगे म्यू, और पतली फिल्म के दोनों साइड में हवा है तो हवा का अपवर्तनांक आपको पता है म्यू इक्वल्स टू वन, वायु का अपवर्तनांक कितना होता है वन। तो सबसे पहले अपन मान लेते हैं कि ये अपने पास बिल्कुल पतली होगी, डायग्राम में अपन इसको थोड़ा बड़ा बनाएंगे। देखो ये अपने पास कोई पतली फिल्म है, ये इस फिल्म की मोटाई है, इस फिल्म की कुछ मोटाई है और वो मोटाई अपन ने मान ली टी, इसकी जो विड्थ है वो कितनी मान ली टी। जैसे ये अपने पास कोई पतली फिल्म है, बिल्कुल समझना बिल्कुल इजी है। देखो इसकी मोटाई जो है वो टी ऐसे रख रखी है इसको, कोई प्रकाश किरण आएगी उसके ऊपर गिरेगी तो ऊपर वाले पृष्ठ से परावर्तन और नीचे वाले पृष्ठ से पारगमन। और इस पतली फिल्म का अपवर्तनांक अपन क्या मानेंगे, म्यू मानेंगे, ध्यान रखना। अब देखो कोई भी प्रकाश किरण इसके ऊपर गिरी, सबसे पहले गिरेगी ऊपर वाले पृष्ठ के ऊपर, ऊपर वाला जो सरफेस है, तो ये वायु है, ये तो हो गया विरल माध्यम, ये सघन क्यों फिल्म रख रखी है। तो जब भी कोई प्रकाश की किरण, जैसे यहां अपन लंब बनाए इसका, तो जब भी कोई प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती है तो अभिलंब की ओर झुक के जाती है, तो नॉर्मल जो है इससे झुक के जाएगी। अब देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपतन कोण होता है आई, और यहां हो गया अपवर्तन। देखो अपवर्तन कोण क्या होता है? आर। अपवर्तन कोण कौन होता है? आर। अब देखो मैंने क्या बोला था कि जब भी कोई प्रकाश की किरण, यहां कोई सोर्स है, ध्यान रखना लाइट सोर्स जहां से प्रकाश किरणें आ रही है, जब भी कोई प्रकाश की किरण किसी पतली फिल्म के ऊपरी पृष्ठ पे गिरेगी तो कुछ भाग इसका परावर्तित होगा। तो परावर्तन में ऐसे भी जाएगी एक प्रकाश की किरण, शेष भाग इसका पारगमित, पारगमित का मतलब आगे जाएगा। तो बीच इस फिल्म के अंदर अंदर तो अपवर्तन होगा, लेकिन फाइनल रिजल्ट ये देखो, ये आ गई आपतित, ऊपरी पृष्ठ में कुछ भाग इसका क्या हो गया? परावर्तित, शेष भाग अपवर्तित। अपवर्तित का मतलब ये अपवर्तित प्रकाश किरण इस निचले पृष्ठ के ऊपर गिरेगी। जैसे इस प्रकार से समझो ध्यान से, कोई प्रकाश की किरण आई, ऊपर वाले पृष्ठ से इसका कुछ भाग परावर्तन यानी वापस चला गया। अब इसके बीच में तो अपवर्तन होगा, पर जैसे ही इस पृष्ठ से निकलने की कोशिश करेगी तो इसका व्यवहार कैसा होगा, इसका बिहेव कैसा होगा। जैसे यहां पर मैं परपेंडिकुलर लूं, ये देखो कौन सा माध्यम हो गया, सघन, ये विरल। जब प्रकाश की किरण विरल से सघन, सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि यहां पर जो कोण बनेगा वो कितना बनेगा, ये कोण आर है तो इसके सामने वाला ये भी आर होगा, ये कोण भी क्या होगा, आर होगा। ये कोण कितना होगा, ये कोण होगा आई। जितने एंगल से इसमें प्रवेश करती है उतने एंगल से बाहर निकलती है, ये विशेष बात है, ठीक है। इसके सामने वाला ये मैथमेटिक्स है। अब देखो विशेष बात क्या है, ये अपवर्तित प्रकाश किरण निचले पृष्ठ के ऊपर गिरेगी तो सीधी बाहर नहीं निकलेगी, इसका कुछ भाग क्या होगा, परावर्तित होगा। तो परावर्तित होगा तो भी ऐसे जाएगा इसका भाग। ये कोण कितना बनेगा, ये आर है तो परावर्तन में तो दोनों कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये कोण आई है तो ये कोण भी कितना होगा, आई। वैसे आर लिख सकते हैं, लेकिन अपने क्या पढ़ा है परावर्तन के नियम में कोण आई और आर बराबर होते हैं, तो ये आर न लिख के मैं इसको आई लिख देता हूं, कोई बात नहीं है। अब देखो ये प्रकाश की किरण ऊपरी पृष्ठ के ऊपर गिरेगी तो इसका कुछ भाग परावर्तित होगा, नीचे की तरफ आ जाएगा, और इसका कुछ भाग बाहर चला जाएगा।
फिर ये इसके ऊपर गिरेगी तो इसका कुछ भाग परावर्तित हो जाएगा और इसका कुछ भाग पारगमित हो जाएगा। फिर ये इसके ऊपर गिरेगी तो यहां इसका कुछ भाग वापिस आ जाएगा, कुछ भाग बाहर निकल जाएगा। ऐसे ये वे में चलती रहेगी इस प्रकार से। इसका कुछ भाग परावर्तित हो जाएगा और कुछ भाग इसका पारगमित। यहां इसकी बात करें तो इसका कुछ भाग इस साइड में चला जाएगा और इसका कुछ भाग वापिस आ जाएगा। इस प्रकार से ये प्रोसेस चलती रहेगी। और ये पारगमित प्रकाश। बिल्कुल आपको डायग्राम समझ में नहीं आया है तो टॉपिक आपको समझ में आना मुश्किल है। देखो प्रकाश की किरण है एक ही अपने पास, ये ऐसे फिल्म है, इसके ऊपर गिरी तो इस प्रकाश की किरण का कुछ भाग ऊपर चला गया, कुछ भाग नीचे चला गया। अब अंदर वाली प्रकाश की किरण नीचे वाले पृष्ठ के ऊपर गिरेगी तो इसका कुछ भाग वापस चला जाएगा, कुछ भाग बाहर निकल जाएगा। ये अंदर वाली प्रकाश की किरण जैसे ही ऊपर वाले पृष्ठ के ऊपर गिरेगी तो इसका कुछ भाग परावर्तन, शेष भाग पारगमन, ये वापस यहां गिरेगी और ये तब तक चलती रहेगी प्रोसेस जब तक ये प्रकाश की किरण का पूरा जो अंश है वो पारगमित न हो जाए। तो अपन तो ये बोल सकते हैं कि प्रकाश की किरण का इस फिल्म के अंदर बहुपरावर्तन होता है। जब दो या दो से अधिक बार परावर्तन होता है तो उसको बोलते हैं बहुपरावर्तन। ये जो पॉइंट है इसको मान लेते हैं P1, इस पॉइंट को मान लेते हैं P2, ये पॉइंट है P2, इस पॉइंट को मान लेते हैं P3, इस पॉइंट को मान लेते हैं P4, इस पॉइंट को मान लेते हैं C1, इसको मान लेते हैं C2, इसको मान लेते हैं C3। अब देखो जो प्रकाश की किरणें इस पूरी फिल्म में देखोगे तो ऊपर की तरफ जा रही है वो तो परावर्तन, बीचों बीच निकल गई वो पारगमन। तो ये तो है परावर्तित प्रकाश किरणें, परावर्तित प्रकाश किरणें, रिफ्लेक्टेड रेज। परावर्तन को आर से लिखते हैं तो ये हो गई आर वन, ये हो गई आर टू, ये हो गई आर थ्री, ये हो गई आर फोर। पार कर गई उनको बोलते हैं पारगमित प्रकाश किरणें, और पारगमन को इंग्लिश बोलते हैं ट्रांसमिटेड। तो ये हो गई पहली ट्रांसमिटेड, ये हो गई दूसरी ट्रांसमिटेड, ये हो गई तीसरी ट्रांसमिटेड।
अब देखो इसकी मैथमेटिकली, अब इसमें आपको थ्योरी लिखनी पड़ेगी। यहां देखो इस पतली फिल्म का अपवर्तनांक कितना है, म्यू। यहां हवा है तो हवा का अपवर्तनांक होता है वन, यहां भी हवा है, हवा का अपवर्तनांक होता है वन। अब देखो थ्योरी में क्या लिखना है, माना टी मोटाई की एक पतली फिल्म है, let us consider a thin film of width T. S कोई आपतित प्रकाश की किरण है जो फिल्म के ऊपरी सतह पर बिंदु P1 पर आपतित होती है, P1 पर आपतित होती है, तो इसका कुछ भाग परावर्तित तथा शेष भाग अपवर्तित हो जाता है। इस प्रकार इस पतली फिल्म में P1 R1, P2 R2, P3 R3 तो परावर्तित प्रकाश किरणें हैं, रिफ्लेक्टेड रेज, तथा C1 T1, C2 T2, C3 T3 आदि पारगमित प्रकाश किरणें हैं, ट्रांसमिटेड लाइट वेव। इस डायग्राम को देख के थोड़ी लिखनी, तीन चार लाइन लिखनी। देखो माना टी मोटाई की एक पतली फिल्म है जिसका अपवर्तनांक म्यू है, एस एक आपतित प्रकाश की किरण है जो बिंदु P1 पर आपतित होती है। P1 पर इस प्रकाश किरण का कुछ भाग परावर्तित तथा शेष भाग पारगमित हो जाता है। इस प्रकार P1 R1, P2 R2, P3 R3, P4 R4 परावर्तित प्रकाश किरणें हैं तथा C1 T1, C2 T2 और C3 T3 पारगमित प्रकाश किरणें हैं। अब व्यतिकरण की घटना क्या देखनी है कि परावर्तित प्रकाश किरणें आगे जाके माध्यम के किसी एक पॉइंट पर गिरे तो इसको बोलेंगे व्यतिकरण घटना उत्पन्न हो गई। इसी प्रकार से पारगमित प्रकाश किरणें यदि किसी माध्यम के एक पॉइंट पर गिरे तो वहां भी व्यतिकरण होगा। तो परावर्तित प्रकाश किरणें भी व्यतिकरण की घटना दर्शाती हैं और पारगमित प्रकाश किरणें भी व्यतिकरण की घटना दर्शाती हैं। तो सबसे पहले अपने को करना है कि परावर्तित जो प्रकाश किरणें हैं उनके अंदर व्यतिकरण किस प्रकार से होगा। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं कि परावर्तित जो प्रकाश किरणें हैं उसमें व्यतिकरण। चलो चेक करते हैं। सबसे पहला एक नंबर पॉइंट डालोगे, परावर्तित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण। काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर रहेगा पतले फिल्म में व्यतिकरण, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछता है, दो पॉइंट है तो बता देगा आप पतले फिल्म में व्यतिकरण की घटना को प्रदर्शित कीजिए जब पारगमित प्रकाश किरणें किसी बिंदु पर अध्यारोपित होती है या परावर्तित, या दोनों पूछेगा तो फाइव नंबर के अंदर बड़ा क्वेश्चन बनाएगा। यानी परावर्तित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण कैसे हुआ, अपने दिख गया कुछ प्रकाश किरणें परावर्तित हुई, कुछ प्रकाश किरणें पारगमित हुई, तो इनमें व्यतिकरण किस प्रकार से होगा और इनमें व्यतिकरण किस प्रकार से होगा। तो सबसे पहले अपन चेक कर रहे हैं कि परावर्तित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण यानी interference in रिफ्लेक्टेड रेज। तो सबसे पहले अपन चेक करेंगे इसमें कि परावर्तित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण कैसे हुआ। परावर्तित प्रकाश किरणें कौन सी हैं? P one R one, P two R two, P three R three, P four R four. तो ये परावर्तित प्रकाश किरणें हैं अपने पास। देखो सबसे पहले तो इसकी मैथमेटिकल का इसको भूल जाना, नीचे वाले पार्ट को, पारगमन को भूल जाना, बाकी देखो सबसे पहले परावर्तित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण की घटना को देखने के लिए P2 बिंदु से परावर्तित प्रकाश की किरण कौन है? P1 R1, इसके ऊपर लंब डालते हैं, ये डाल दिया लंब। क्यों डाला भाई? देखो पथांतर ज्ञात करने के लिए, टू फाइंड पाथ डिफरेंस। कौन कौन सी प्रकाश किरणों में? P1 R1 और P2 R2। देखो P1 R1 तथा P2 R2 में पथांतर, पथांतर होता है भाई पथों का अंतर। तो P1 R1 और P2 R2 जो परावर्तित प्रकाश किरणें हैं, इनमें पथ सबसे ज्यादा किसका है? आप कहोगे P1 R1 का पथ ज्यादा है ये, मैं कहता हूं P2 R2 का पथ ज्यादा है। देखो यहां से कोई प्रकाश की किरण आई, P1 के ऊपर जैसे ही गिरी तो परावर्तित प्रकाश की किरण यहां से लेके R1 तक चली गई, ये पथ हो गया इसका। लेकिन ये प्रकाश की किरण P2 R2 कैसे घूमेगा हम क्या, ये देखो पहले ये इधर गई, P1 से कहां गई, C1 गई, फिर C1 से कहां गई, P2 गई। तो पथ ज्यादा है भैया P2 R2 का। पथांतर ज्ञात करेंगे तो ज्यादा में से ये जो फालतू है इसका एक्स्ट्रा जो है वो घटा देंगे। पथांतर देखो जैसे दो प्रकाश किरणें हैं, एक गई बेचारी 20 सेंटीमीटर, एक गई बेचारी 25 सेंटीमीटर। पथांतर कैसे निकालोगे? ज्यादा जो पथांतर, ज्यादा जो पथ होता है उसमें से कम वाला अपन घटा देते हैं तो जो पथांतर है वो आ जाता है। जैसे इसका 20 है तो इसका 25 है, तो 25 माइनस 20 यानी 5 सेंटीमीटर पथांतर आ गया। तो ज्यादा पथांतर कौन सा है भाई? पी टू आर टू। आपको पता चल गया होगा कैसे घूम घाम के आई है, फिल्म के अंदर भी तो जाके आई है, इसमें क्या है, इसको तो क्या जोर है, पी वन से आर वन चली गई है तो, लेकिन ये देखो कैसे घूम के आई, पी वन से सी वन गई पहले, फिर सी वन से पी टू आई, फिर पी टू से आर टू गई। तो क्या करोगे, इसका पथ, इसका एक्स्ट्रा कौन हो गया, P one C one C one P two, P one C one C one P two. इस ज्यादा वाले पथ में से ये जो एक्स्ट्रा है और इस पॉइंट को अपन कह दें ए, इसको घटा दे, यानी पी वन ए घटा दे, उसके बाद में तो ये बराबरी है, आगे का तो कोई रोल ही नहीं है। तो पथांतर ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, फॉर्मूला देखो, फॉर्मूला देखो, इस पथांतर को डेल से लिखते हैं भाई, मैं डेल वन लिख देता हूं यहां, क्यों लिखा है पता चल जाएगा, डेल क्यों नहीं लिखा, आगे एक स्टोक्स का नियम आएगा, वो स्टोक्स इसमें चेंज करेगा तब उसको डेल लिखेंगे। तो डेल वन किन किन में पथांतर, परावर्तित प्रकाश किरणों का टॉपिक पढ़ रहे हैं, तो परावर्तित दो प्रकाश किरणें ले ली, P one R one P two R two, ये परावर्तित है, इनका पथांतर निकालें। तो फॉर्मूला क्या होता है, देख म्यू इनटू में ये हो गया माध्यम सघन और ये विरल, ये तो हवा है, तो पथ P1 C1 P2, पथ P1 C1 P2, इसमें से घटाना है कौन, ये वाला P1A, तभी तो आएगा पथांतर, इसमें से ये घटाना है, उसके बाद में बराबर है, तो माइनस म्यू वायु में पथ P1A, ये वायु में है P1A, तो क्या लिखोगे, वायु में पथ P1A। फॉर्मूला देखो पथांतर निकालने का, भाई माध्यम जो होता है उसका अपवर्तनांक गुणा में माध्यम में पथ, पथांतर निकालने तो पथों का अंतर आपको पता है माइनस से निकलेगा, क्योंकि इसमें से ये अपन घटाएंगे तब निकलेगा। तो दूसरे माध्यम हवा है, हवा का अपवर्तनांक और वायु में पथ P1A1। वैसे ही ये देखो P1 C1 P2 में से घटा दिया P1A, लेकिन वायु का अपवर्तनांक वन, तो इस म्यू की जगह वन आ जाएगा। अब देखो डेल वन बराबर ये म्यू, म्यू क्या है इसका फिल्म का अपवर्तनांक, इसको वन मत कर देना। P one C one P two को क्या लिखता हूं, P one C one plus C one P two. पहले P1 से कहां गई C1, फिर C1 से कहां गई P2, माइनस म्यू का मान वन हो गया वायु में, और वायु में पथ है P1A, इसको दे दिया इक्वेशन फर्स्ट। अब और कुछ नहीं करना आपको, P1 C1 C1 P2 P1 A, इनकी वैल्यू इस डायग्राम से निकालनी है और वो इस वैल्यू यहां पुट करनी है, पथांतर आ जाएगा आपका। तो यहां तक समझ में आना जरूरी है, कोई समस्या है तो बताओ यहां तक। देखो चलो कोई समस्या नहीं है तो देखो आ गई। P1 C1 कहां से निकालें, देखो एक बात तो नोट करो, P1 C1 और C1 P2 बराबर है, क्योंकि यहां से यहां गई, यहां से ये त्रिभुज बन गया एक, P1 C1 P2 ये त्रिभुज बन गया। और इस वाले लंब को मैं यहां से मिला देता हूं पूरे को, ये लंब है ना, और इस पॉइंट को कह दिया मैंने N। ये कोण कितना हो गया अभी कोई पूछ ले तो, ये त्रिभुज दिख रहा है ना P1 A P2, ये कोण कितना हो गया, ये लंब डाला तो यहां 90 डिग्री कोण, ये पूरा 90 था, 90 में से आई चला गया, 90 माइनस आई, 90 माइनस आई और प्लस 90, और ये कोण ज्ञात करना है तो इसको ऐड करके बराबर 180 करें त्रिभुज के तीनों कोणों का, तो ये कोण मिलेगा आई। आया कैसे, ये कोण 90, ये 90 माइनस आई, तो तीसरा कोण निकाल सकते हो आप। ओके, अब देखो ये कोण दोनों आर आर हैं, ध्यान रखना। अपने को क्या निकालना है, P1 C1 और एक निकालना है C1 P2, तो दोनों बराबर ही है, एक ही निकाल लें तो ये एक ही निकाल लें। क्या निकालना है, P1 C1 निकालना है, तो P1 C1 अपने को निकालना है, ठीक है, divided by P1 P2। या अपने इस त्रिभुज में से निकालें P1 C1 और N, समकोण त्रिभुज हो गया, ये देखो 90 डिग्री का कोण यहां बन रहा है। चलो इसमें से निकालते हैं P1 C1 N में से, ये चीज किसमें से निकाल रहे हैं अपन, त्रिभुज P1 N P one C one N, त्रिभुज P one C one N में से निकाल रहा हूं, ध्यान रखना। फॉर्मूला क्या है, ये ऐसे त्रिभुज है, देखो मैं अलग से बना लेता हूं, ये ऐसे त्रिभुज है, ये एन है यहां, ये P1 है, ये C1 है, ये कोण है आर। तो इस त्रिभुज में कोण आर, थीटा के सामने वाली भुजा लंब, तो P1N, P1N। Given क्या है, एन सी वन। क्या है एन सी वन, यहां ऊपरी सतह से निचली सतह तक P1N है टी। तो ज्ञात करना है वो ऊपर लिखते हैं, सीधी सी बात है, छोड़ो चक्कर, इतना तो आता ही होगा आपको, सोल्व करना है। P1 C1 निकालना है, तो P1 C1 given क्या है, दे क्या रखा है C1N, ये ले C1N। फॉर्मूला किसका बन गया, इस त्रिभुज में देख ले, थीटा के सामने वाली भुजा लंब, ये आधार C1N आधार, तो कर्ण हो गया P1 C1, तो कर्ण बटा आधार, कर्ण बटा आधार, अरे कर्ण बटा आधार कोस का उल्टा कोट हो गया ना, तो इसको लिख सकता हूं मैं, ये हो गया कर्ण बटा आधार। तो कर्ण बटा आधार क्या होता है, कोस का उल्टा यानी वन अपॉन कोस, तो वन अपॉन कोस थीटा की जगह आर, इसमें कौन है आर, कोस का उल्टा हो गया। अपने को क्या चाहिए P1 C1, तो ये C1N हटना चाहिए, ये ले भाई P1 C1 बराबर, ये भाग में C1N गुणा में चला जाएगा, C1N अपॉन में क्या है कोस आर। अब बात आती है कि C1N को कैसे निकालें। Now we calculate C1N, C1N, C1 sorry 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 C1N तो दे ही रखा है, कैलकुलेट किया। C1N क्या है, T है, तो C1N की जगह लिखता हूं T, तो P1 C1 बराबर ये हो गया T अपॉन कोस आर। ये वैल्यू तो आ गई P1 C1 की। अब देखो जितना P1 C1 है उतना ही C1 P2 है, चाहे इस त्रिभुज से निकाल लेना। तो ये वैल्यू है किसकी, C1 P2 की भी है, ध्यान रख लेना, एक ही बात है, चाहे निकाल के देख लेना। चलो P1 C1 की वैल्यू आ गई और C1 P2 की, दोनों एक जैसी है। अब P1 A निकालो, तो now P one इसके हिसाब से निकाल रहे हैं डायग्राम से अपन, और कुछ नहीं करना। पी वन ए निकालना है। पी वन ए कौन से त्रिभुज से निकलेगा? P one P two A, कौन से से निकाल रहे हैं? त्रिभुज P one P two A से निकाल रहा हूं, ध्यान रखना। ये लंब डाला अपन ने यहां P2 से P1 R1 पर एक लंब डाला P2A, ये 90 डिग्री का कोण, ये पूरा कितना था 90, तो ये कितना बच गया 90 माइनस ये आई, तो 90 माइनस आई, ये आई बच गया। अब देखो ये कोण हो गया आई, आप करके देखो। तो अपने को क्या चाहिए? P1A चाहिए अपने को, और अपॉन P1 P2 कह दूं मैं, तो जिसको ज्ञात करना है उसको ऊपर लिखते हैं, अपॉन कह दे P1 P2। Formula किसका बन गया? कोण जो आई है इसके सामने वाली भुजा लंब P1A, तो ये लंब और बट्टा में ये कर्ण और ये आधार, तो P1 P2 कर्ण, तो ये हो गया लंब बट्टा कर्ण। लंब बट्टा कर्ण क्या होता है भाई? लंब बट्टा कर्ण साइन, तो ये हो गया साइन, कोण कितना है आई, तो ये हो गया साइन आई। P1A चाहिए आपको, P1A चाहिए भाई, तो P1 P2 की वैल्यू नहीं है अपने पास, तो ये भाग में गुणा में चला जाएगा, तो P1 P2 और साइन आई, ये P1A की वैल्यू आ गई। लेकिन P1A ने क्या दिक्कत लगा दी? P1 P2 की वैल्यू नहीं है, तो अब किसकी वैल्यू ज्ञात करनी है? P1 P2। थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है लेकिन इजी है। देखो P1 P2 को मैं क्या लिखता हूं? P1 P2 को मैं लिखता हूं P1N और NP2, दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, P1N और NP2। तो क्या लिख दें? P1N plus P1N और NP2 लिख सकता हूं। तो P1A क्या हो जाएगा? So P1A equals to P1 P2 की वैल्यू रख, P1N plus NP2 और इनटू में आ गया साइन आई। अरे बिल्कुल इजी प्रोसेस है, इसमें क्या है। इसको कह दो आप इक्वेशन नंबर टू, इसको कह दें इक्वेशन नंबर थर्ड। अब देखो P1N ज्ञात करना पड़ेगा।
सर माथा पची हो गई, देखो कोई दिक्कत नहीं है, देखो देखो P1N ज्ञात करना है और NP2 ज्ञात करना है। P1N है वो NP2 के बराबर है, ये और ये बराबर है क्योंकि ये लंब बीच में है। तो P1N कैसे ज्ञात करें, देखो कर लेते हैं, इसमें क्या है। P1N त्रिभुज P1 C1 और N से, ये त्रिभुज समकोण त्रिभुज है, इससे ज्ञात कर लेते हैं। कैसे करें, कहां करें, ये पूरा डायग्राम की अपने को ये मिटा देता हूं मैं, देखो इजी है बिल्कुल, देखो इजी। देखो कौन से त्रिभुज से ज्ञात कर रहा हूं, P1N, P1 C1 N से, त्रिभुज P1 C1 N से ज्ञात कर रहा हूं। और किसको ज्ञात कर रहा हूं, P1N को, P1N को ज्ञात करना है, उसको ऊपर लिख दें। दे क्या रखा है, C1N, C1N कितना दे रखा है सर, C1N T है भाई फिल्म की मोटाई। फॉर्मूला देखो किसका बन गया, जल्दी बताओ formula. Formula P1N theta के सामने वाले भुजा लंब, लंब बटा आधार, लंब बटा आधार क्या होता है, लंब बटा आधार होता है भाई टेन, लेकिन थीटा कितना आर है इसमें कौन, तो tan R. C one N कितना है टी, तो ये भाग में गुणा में चला जाएगा, तो P1N बराबर टी टेन आर, ये आ गया P1N की वैल्यू। अब NP2 भी चाहिएगा आपको, NP2, तो P1N जितना है उतना ही NP2 है, तो ये वैल्यू है किसकी, NP2 की भी वैल्यू है, ध्यान रख लेना। तो देखो P1 P2 कितना हो जाएगा, so equation third implies P1A कितना हो जाएगा, P1A, P1N plus NP2, दोनों की वैल्यू एक ही है, तो T tan R plus T tan R, कितने T R, T tan R यानी two T tan R, into में है साइन आई, इंटू में लगा दे भाई साइन आई, ये वैल्यू आ गई P1A। अपन देखो कहां से स्टार्ट हुए थे, इक्वेशन फर्स्ट में अपने को P1 C1 चाहिए था, निकाल लिया P1 C1, C1 P2 है वो बराबर है, तो वही एक P1A निकालने के लिए अपने को ये सिस्टम करना पड़ा है, P1A निकालने के लिए। अब क्या करें, इक्वेशन फोर, इक्वेशन फर्स्ट में P1 C1 C1 P2 P1A, equation two में इन दोनों की वैल्यू है, इक्वेशन फोर में इसकी वैल्यू है, तो वैल्यू पुट कर दें। तो वैल्यू भी पुट कहां करें, देखो इसको मैं मिटा रहा हूं और P1 C1 की कितनी वैल्यू है वो एक बार लिख रहा हूं यहां। P1 C1 बराबर T अपॉन कोस आर, ध्यान रखना क्या है ये समीकरण नंबर दो था और यही वैल्यू है किसकी, C1 P2 की, ध्यान रख लेना। अब इसको उड़ा देते हैं। अब क्या करें, नाउ पुटिंग, यहां से कर रहा हूं मैं, इस यहां तक कर दिया अपन, putting values of equation equations two and four, और किस में पुट कर रहे हैं, इनटू वन। इक्वेशन फर्स्ट में अपन इसको पुट कर रहे हैं, तो equation first implies del one equals to mu P one C one plus C one P two, equation two में है, देखो ध्यान से, T upon cos R, T upon cos R plus C one P two की भी यही वैल्यू है, तो plus T upon cos R minus P one A की वैल्यू, पी वन ए की value two T tan R sine I, two T tan R sine. Confuse हो सकता है, अभी कंफ्यूज नहीं होना, देखो कंफ्यूज तो होना ही नहीं है इसमें क्या है। T upon cos R, T upon cos R, two T upon cos R, तो टू यहां से आएगा, इन दोनों का ऐड करे हुए, फिर म्यू, फिर टी अपॉन कोस आर बराबर में है minus two T tan R sine I. यहां तक कोई समस्या नहीं है। चलो सोल्व करते, इस पूरी वाली टर्म को मैं कॉमन ले रहा हूं, then this implies del one equals to two mu T upon cos R, इसको कॉमन ले लिया तो यहां वन बच गया। कॉमन लेने का मतलब जो गुणा में है वो तो भाग में आ जाएगा और जो भाग में है वो गुणा में आ जाएगा। तो टू इसके पास भी है, कोई दिक्कत नहीं, आ गया कॉमन। टी इसके पास भी आ गया कॉमन, म्यू नहीं है भाई इसके पास, तो म्यू से तो ये डिवाइड हो जाएगा और कोस आर से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो टू आ गया बाहर, टी भी आ गया, ये दोनों तो आ गए, तो क्या बचा ऊपर, तो tan R sine I, cos R भाग में है, कॉमन लिया उसके, तो इसके गुणा में लगेगा कोस आर अपॉन ये म्यू गुणा में लिया अपन ने भाग, तो ये भाग में चला जाएगा, सेम ही आएगा ना, इसको अंदर मल्टीप्लाई करके देख लो, सेम ही आएगा। अब देखो देखो स्नेल का नियम क्या कहता है, म्यू बराबर क्या होता है, sine I upon sine R होता है ना। म्यू बराबर क्या होता है, sine I upon sine R. अब देखो ये वैल्यू रख दें, स्पेस कम है थोड़ा सा तो यहां कर रहा हूं। तो डेल वन बराबर two mu T upon cos R one minus ये tan R sine I cos R, tan R sine I cos R upon mu की जगह क्या लिखना है, sine I upon sine R, तो sine I upon sine R. क्या किया आपने, म्यू की वैल्यू रखी और कुछ नहीं करना। अब देखो साइन आई से तो साइन आई कैंसिल हो गया, ये साइन आर ऊपर चला जाएगा। इस टेन आर को मैं क्या लिखता हूं, साइन बटा कोस, साइन आर बटा कोस आर, तो कोस आर से cos R cancel, sine R एक वो ऊपर चला गया था, एक यहां से साइन आर निकलेगा टेन में से साइन स्क्वायर आर, तो डेल वन बराबर two mu T upon cos R one minus sine square R. देखो ध्यान से, साइन आर चला गया ऊपर, टेन आर को लिख दिया साइन आर बटा कोस आर, कोस आर से cos R cancel, sine R और एक ये साइन आर ऊपर गया था sine square R, one minus sine square theta, one minus sine square theta होता है cos theta, one minus sine square theta, sorry sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, तो one minus sine square theta बराबर कोस स्क्वायर थीटा, तो डेल वन बराबर two mu T upon cos R और इनटू में one minus sine square theta cos square theta, theta की जगह आर, एक कोस आर से कोस आर कैंसिल, तो डेल वन कितना बचा, तो अपने पास डेल वन बच गया भैया टू म्यू टी और इनटू में कोस आर. ये आ गया परावर्तित तरंगों के मध्य पथांतर, लेकिन एक महानुभाव और आएंगे, अब इसकी कोई जरूरत नहीं है, अपने को मिटा देते हैं। फर्स्ट पॉइंट चल रहा है, काफी लेंथ है तो थोड़ा सा सेकंड पॉइंट इसके बाद में करेंगे अपन। देखो तो यहां ये फाइनल रिजल्ट नहीं आया है, ये कहना है एक महानुभाव का। देखो कौन है वो महानुभाव, स्टोक्स है वो भाई। अकॉर्डिंग टू, हिंदी में लिख देते हैं इसमें क्या है, स्टोक्स के अनुसार, साइंटिस्ट है स्टोक्स, कुछ और मत सोच लेना, स्टोक्स के अनुसार, स्टोक्स क्या कहता है कि मैंने जब एक्सपेरिमेंट किया तो ये जो पथांतर है इसमें और मेरे वाले जो पथांतर है उसमें थोड़ा डिफरेंस है। तो भाई तू बता दे तेरे वाला क्या है। ये कहा कि आया तो ऐसा सही है लेकिन इसमें से लेमडा बाई टू कम कर दे, यानी स्टोक्स के अनुसार यह पथांतर वास्तविक पथांतर से, वास्तविक तो अपने वाले को कहेगा इसमें क्या है, ये काल्पनिक थोड़ी वास्तविक ही है। स्टोक्स के अनुसार यह पथांतर वास्तविक पथांतर से लेमडा बाई टू अधिक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये मान लो इस टॉपिक की रीढ़ की हड्डी है। तो भाई लेमडा बाई टू ज्यादा है तो वास्तविक कैसे निकालें, लेमडा बाई टू कम कर दे। भाई कोई चीज अपने पास कोई सामग्री है जैसे साढ़े दस किलोग्राम है तो उसमें से हाफ कम करना है तो साढ़े दस में से हाफ कम करोगे दस बचेगा। तो ये कहता है कि लेमडा बाई टू ज्यादा है, तो लेमडा बाई टू ज्यादा है तो ये सही कब होगा, स्टोक्स के अनुसार इसमें से लेमडा बाई टू कम करें। अतः वास्तविक जो पथांतर आएगा डेल, वो कब आएगा, जब डेल वन में से मैं क्या करूं, लेमडा बाई टू कम करूं। ये कहता है स्टोक्स, अपना कोई रोल नहीं है भैया इसमें, देखो ये स्टोक्स की बात है। तो डेल बराबर डेल वन का मान कितना है, two mu T cos R minus lambda by two. ये परावर्तित तरंगों में व्यतिकरण जो है वो पड़ा, और व्यतिकरण का जो पथांतर जो आया है परावर्तित वालों का इतना है। अब देखो क्या परावर्तित प्रकाश किरणों में भी संपोषी या विनाशी व्यतिकरण जैसी घटनाएं होती हैं? तो होती हैं भाई, बिल्कुल होती हैं। देखो कैसे होती है। तो सबसे पहले अपन करते हैं इसका case first. Case case first क्या है सर? केस फर्स्ट में संपोषी व्यतिकरण।
कंस्ट्रक्टिव interference. अब देखो संपोषी व्यतिकरण के लिए आपको पता है कि पथांतर कितना होना चाहिए, लेमडा का पूर्ण गुणज, डेल बराबर होता है एन लेमडा। डेल की ये वैल्यू अपने यहां रखें तो कितना आएगा, टू म्यू टी। अब ध्यान रखना कई एग्जाम में डायरेक्ट पूछा गया है कि पतली फिल्म में व्यतिकरण में परावर्तित प्रकाश किरणों में पथांतर कितना होता है, तो ये नहीं होता, two mu T cos R नहीं होता, ये सही माना जाएगा, माइनस लेमडा बाई टू कम करके लिखो। और ये आपको पता है संपोषी व्यतिकरण के लिए आवश्यक प्रतिबंध है कि पथांतर क्या होना चाहिए, लेमडा का पूर्ण गुण, पीछे बताया था मैंने, two mu T cos R minus lambda by two बराबर एन लेमडा। तो two mu T cos R, lambda वाली एक तरफ कर रहा हूं मैं, तो एन लेमडा और ये माइनस का है प्लस लेमडा बाई टू। और देखो then this implies two mu T cos R बराबर कॉमन कौन आ रहा है बेचारा लेमडा, तो अंदर क्या बचेगा एन प्लस हाफ, बाहर आ जाएगा लेमडा। ये आ गया संपोषी व्यतिकरण। राइट टर्म को ध्यान से देखो, ये पथांतर, पथांतर लेमडा का विषम गुणज आ गया एन प्लस हाफ, और विषम गुणज किसमें होता है, दीप्त फ्रिंजों में या अदीप्त फ्रिंजों में? वो होता है अदीप्त फ्रिंजों में। तो कंडीशन है इसमें प्रकाश किरणें जो दिखाई देंगी वो आपको कैसी दिखाई देंगी, प्रदीप्त या दीप्त, ध्यान रखना। अब कंडीशन लग रही है उल्टी अपने को कि लेमडा का विषम गुणज आ गया। सेकंड केस, सेकंड कर लेते हैं, इसमें क्या है, बिल्कुल मैथमेटिक्स है इसमें प्योर। ये लिया केस सेकंड, और केस सेकंड में विनाशी व्यतिकरण, डिस्ट्रक्टिव interference.
विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर प्रतिबंध, एक तो देखो विनाशी के लिए पथांतर जो होता है ना उसके आवश्यक प्रतिबंध लिखाया था लेमडा का विषम गुणज, यानी n plus minus half lambda. इसमें दोनों ही सही है भाई, बारहवीं क्लास में आपने किया, ट्वेल्थ में एन प्लस हाफ लेमडा लोगे तो भी विषम गुणज आना है, एन माइनस हाफ लोगे तो भी विषम गुणज आना है, तो माइनस का ले लेते हैं अपन, प्लस माइनस दोनों सिंबल सही है, ध्यान रखना, एन माइनस हाफ लेमडा। और स्टोक्स क्या कहता है, डेल कितना होता है, ये होता है two mu T cos R, इसमें से लेमडा बाई टू कम बराबर एन माइनस हाफ लेमडा। तो यहां से two mu T cos R बराबर, ये लेमडा वाली टर्म एक तरफ करें तो अंदर गुणा करोगे तो n lambda minus lambda by two, lambda को अंदर गुणा किया, ये माइनस का है तो प्लस का लेमडा बाई टू, ये लेमडा बाई टू से लेमडा बाई टू कैंसिल, तो two mu T cos R बराबर एन लेमडा। इसमें जो फ्रिंज बनेगी वो कैसी बनेगी, अदीप्त। विनाशी में फ्रिंज जो बनेगी वो कैसी बनेगी, अदीप्त बनेगी। लेकिन विशेष बात क्या है, पूर्णतया अंधेरा नहीं होगा, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, पूर्णतया अंधेरा नहीं होगा। तो आज अपन ने किया है पतली फिल्मों में व्यतिकरण। पतली फिल्मों में व्यतिकरण ध्यान रखना, पतली फिल्म किसे कहते हैं, पतली फिल्म में व्यतिकरण किस प्रकार से होता है। दो प्रकार की प्रकाश किरणें मिलती हैं, परावर्तित निचले वाले पर से पारगमित। परावर्तित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण अपन ने देख लिया है। नेक्स्ट लेक्चर में अपन करेंगे कि पारगमित प्रकाश किरणों में व्यतिकरण है वो किस प्रकार से होता है।